हाय, आज food lada आपके लिए लाया है बेसन का चटपटा पराठा जो सिर्फ पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगा और आपके ब्रेकफास्ट को कंप्लीट करेगा। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाती है, तो जब भी आप जल्दी में हैं तो ये टेस्टी पराठा ट्राई कर सकते हैं। Besan paratha की Stuffing बनाने के लिए मैं ले रही हूँ वन फोर्थ कप बेसन, स्वाद अनुसार नमक, वन एंड हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच पुदीने का पाउडर और एक चौथाई चम्मच ज़ीरा पाउडर। इसमें ऐड करेंगे दो टेबल स्पून oil. पहले हम इसको मिक्स करके देख लेते हैं और अगर ज़रूरत पड़ी तो oil और ऐड कर देंगे। ये अभी भी काफ़ी थिक है तो एक टेबल स्पून oil मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ। ये हमें इसी कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए ताकि पराठे पे स्प्रेड अच्छे से हो सके। पराठे का आटा लगाने के लिए मैं ले रही हूँ गेहूँ का आटा दो कप और दो teaspoon मैं लूँगी oil. Oil स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का नहीं होना चाहिए और साथ में स्वादानुसार नमक डालेंगे। इन सबको मिक्स कर लीजिए और धीरे धीरे हम इसमें अब पानी ऐड करेंगे। पानी का मेजरमेंट नहीं है क्योंकि अलग-अलग आटे पे अलग-अलग पानी का इफ़ेक्ट आता है। आप ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएं और इसे गूंदते जाएं। पराठे का आटा टाइट नहीं लगाया जाता है, काफ़ी सॉफ्ट लगाया जाता है, वरना पराठे बहुत ही कड़क बनते हैं। ये हमारा आटा गूँथ के तैयार हो गया है। अब इसको हम टक करेंगे और पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको ढक के रख देंगे। पंद्रह बीस मिनट के रेस्ट के बाद में आटे को फिर से गूंद लीजिए और ये गूंदना बहुत ज़रूरी है। इसी से आपका आटा बहुत ही स्मूथ होगा और पराठे भी बहुत अच्छे बनेंगे। अब इससे हम बड़े-बड़े पेड़े बना लेते हैं क्योंकि पराठों का पेड़ा roti के पेड़े से थोड़ा बड़ा ही होता है। अब इस पेड़े पे दोनों तरफ आटा लगा के हम एक बड़ी सी roti बेल लेंगे। इस समय roti आप जितनी पतली और बड़ी कर पाएँ कर लेंगे। अब इस पे हम लगाएंगे बेसन का मसाला, जो चटपटा मसाला हमने तैयार किया है। हमेशा पहले इसको मिक्स करेंगे और फिर स्प्रेड करेंगे क्योंकि oil ऊपर फ्लोट हो जाता है और सारा बेसन नीचे बैठ जाता है, तो लगाने से पहले आप मिक्स ज़रूर करें। और roti पे मसाला स्प्रेड करते समय ध्यान रखें कि हमें किनारों पे मसाले को नहीं लगाना है। मैंने चारों तरफ से किनारे छोड़ दिए हैं और अभी मैंने बहुत थिक लेयर लगाई है। अब मैंने इसको एक बार फोल्ड किया है और अब जो लगाऊंगी वो पतली लेयर लगाऊंगी क्योंकि ऑलरेडी अंदर मसाला आ चुका है। करना इसमें भी वही है, हमने किनारों को छोड़ा है, केवल सेंटर में मसाला लगाया है। किनारे छोड़ने की वजह यह है कि जब फोल्ड करके आप इसको बेलना शुरू करेंगे और अगर आपने किनारे तक भर दिया है तो सारा मसाला बाहर निकल आएगा, और अगर किनारे थोड़े छोड़ देते हैं तो आपका पराठा बड़ा नीटली बनता है।
सेकने में भी दिक्कत नहीं होती है। बाहर मसाला फैल जाता है तो सेकने में भी बड़ी दिक्कत होती है, मसाला जल जाता है। बस इस ट्रायंगल शेप पराठे को हम आ, हल्के हाथों से बेल लेंगे। ज़्यादा प्रेशर ना लगाएं, नहीं तो पराठा फट जाएगा। शेप आप कोई और भी देना चाहें तो दे सकते हैं, आप चौकोर भी बना सकते हैं, गोल भी बना सकते हैं। अभी गर्म किए हुए तवे पे मैं इसको सेकना शुरू करती हूँ। जैसे ही बबल आने शुरू हो जाए, मैंने पहली बार पलट दिया है और ये थोड़ा सा और सिक जाए तब हम इसको फिर से पलट देंगे। ये लीजिए, अब इस पे हम स्प्रेड करेंगे घी। पराठों को जब तक घी से तला ना जाए पराठे का मज़ा नहीं आता। अभी दोनों तरफ घी लग चुका है। अब इसको आपको दबा दबा के सेकना है। पराठे तभी मज़ेदार लगते हैं तब ये बिल्कुल सुनहरी और कुरकुरे हो जाते हैं। करारे पराठे सेकने के लिए आपको दबा के सेकना ज़रूरी है। बस दोनों तरफ से अच्छे से सिक गए हैं और इसे हम सर्व करते हैं। अब देखिए ये पराठा हर लेयर से खुल चुका है। ये देखिए कितनी आसानी से खुल गया और मसाला बराबर फैला हुआ है चारों तरफ। बहुत गर्म है। देखिए एक लेयर और ये दूसरी लेयर, सब लेयर पूरी खुल रही हैं क्योंकि हमने मसाला अच्छे से स्प्रेड किया है। तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए, सुपर इजी वेरी क्विक बेसन का चटपटा पराठा जो बहुत ही आसानी से और झटपट बन जाता है। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you for watching. मिलते हैं नई वीडियो के साथ।